हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम लोग power plant engineering के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं और हमने अपने लास्ट वीडियो में यूनिट थर्ड के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया था और उससे पहले मैं यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। तो अगर आपने ये वीडियो अभी तक नहीं देखी और आप देखना चाहते हो तो ऊपर आई बटन में आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट मिल जाएगी power plant engineering की। जितनी भी वीडियोस और भी उसमें अपलोड करूँगा सब आप वहाँ से देख सकते हो। साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगी, आप एक बार ज़रूर चेकआउट करना। चलिए आज की वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम लोग यूनिट फोर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होंगे सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे हो, यूनिट फोर का हमारा नाम क्या है, नॉन कन्वेंशनल पावर प्लांट, ठीक है। और नॉन कन्वेंशनल पावर प्लांट के बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ एक वीडियो में कौन-कौन से हमारे नॉन कन्वेंशनल पावर प्लांट होते हैं जिसका इफेक्ट दोस्तों हमारे एनवायरनमेंट पे नहीं पड़ता है। जैसे आपका देखो टाइडल पावर प्लांट हो गया, जियोथर्मल पावर प्लांट हो गए, है ना, विंड पावर प्लांट हो गए। तो ये सब क्या है, कुछ नॉन कन्वेंशनल पावर प्लांट हैं और इन्हीं सबको हम लोग इसी यूनिट में अच्छे से पढ़ेंगे। तो दोस्तों मैंने आठ क्वेश्चंस निकाले हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वन बाय वन हम लोग देखते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है, define the working principle of geothermal power plant. Geothermal power plant होता क्या है, उसकी वर्किंग प्रिंसिपल क्या होती है। Explain it with help of suitable diagram, है ना। एक डायग्राम अच्छा, अच्छा सा आपको बनाना है और उसकी मदद से आपको बताना है जियोथर्मल पावर प्लांट होता क्या है। फिर अगर हम बात करें, हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो, enumerate and explain the various type of prime mover used in geothermal energy conversion system. यानी कि जियोथर्मल एनर्जी कन्वर्जन जो सिस्टम होता है दोस्तों, उसमें हम लोग कौन-कौन से टाइप के प्राइम मूवर्स का यूज़ करते हैं, उनको अच्छी तरीके से आपको यहाँ पर समझाना है। तो आपको एक बात समझ आ रही होगी, जियोथर्मल पावर प्लांट आपके लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है explain the components of a wind electric generating system with neat sketch. यानी कि आपने विंड पावर प्लांट देखे होंगे, उस पावर प्लांट से हम लोग किस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, उसके क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, उनके बारे में आपको अच्छी तरीके से यहाँ पर बताना है।
अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, explain the working of wind power plant. Wind power plant किस तरीके से वर्क करता है with neat sketch along with its limitations, और उसके क्या-क्या लिमिटेशंस हैं। यानी कि आपको इस क्वेश्चन में बताना है जो विंड पावर प्लांट होता है सबसे पहले उसका एक लेआउट अच्छे से बनाना, क्या होता है विंड पावर प्लांट, और उसके बाद उसको समझाना उसकी वर्किंग क्या होती है, क्या उसके लिमिटेशंस होते हैं, उनको आपको इस क्वेश्चन में अच्छे तरीके से समझाना है। तो आपको दो चीज़ समझ आ गई होंगी, एक आपका जियोथर्मल पावर प्लांट, सेकंड आपका विंड पावर प्लांट। ठीक है, अब हम बात करते हैं हमारा नेक्स्ट पावर प्लांट के बारे में, जो कि है टाइडल पावर प्लांट। अब देखो टाइडल पावर प्लांट आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने नोटिस किया था इस टाइडल पावर प्लांट से काफ़ी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, तो इसीलिए मैंने टाइडल पावर प्लांट से तीन क्वेश्चंस देखे हैं। ठीक है, तीनों क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपका है वो है explain with diagram the working of single pool tide system. ठीक है, सिंगल पूल टाइड सिस्टम की वर्किंग आपको बतानी है। Second, sketch and explain the two pool tidal power plant. Two pool tidal power plant क्या होते हैं, what are the different types of tidal power plants, और कौन-कौन से डिफरेंट टाइप्स होते हैं पावर प्लांट के, है ना, उन सबको अच्छी तरीके से आपको बताना है। बेसिकली टाइडल पावर प्लांट को मैंने बहुत अच्छी तरीके से समझा रखा है, एक वीडियो मैंने टाइडल पावर प्लांट पर बनाई हुई है ऑलरेडी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हो। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टाइडल पावर प्लांट पे नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा जा रहा है explain the spring tide and neap tides, discuss the different tide tidal power schemes and configuration with neat sketches. तो आपको दोस्तों टाइडल पावर प्लांट से तीन क्वेश्चन देखने को मिल चुके हैं। एक और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको बताता हूँ, वो है what is the working principle of ocean thermal energy conversion. देखो दोस्तों टाइडल पावर प्लांट में भी हम लोग ओशियन जो वेव्स होती है हमारी, है ना, समुद्र की वेव्स वगैरह होती हैं, उसी का हम लोग इस्तेमाल करते हैं ज़्यादातर, डैम वगैरह बनाते हैं हम लोग, है ना, तो ये सब उसी से रिलेटेड है। तो दोस्तों अगर आपने नोटिस किया होगा, हम लोगों ने तीन पावर प्लांट के बारे में डिस्कशन किया। सबसे पहले हमने जियोथर्मल पावर प्लांट के बारे में डिस्कस किया, फिर हमने टाइडल पावर प्लांट के बारे में डिस्कशन किया, और फिर हमने विंड पावर प्लांट के बारे में डिस्कशन किया। तो यानी कि तीन पावर प्लांट को आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना है और इन्हीं के बेस पे आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यूनिट फोर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहीं ख़त्म होते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, हेल्पफुल लगी है, तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।